प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ाई से प्रतियोगिता तक विज्ञान जूनियर स्तर में शीट क्रमांक 30 में जंतुओं में जनन रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स के बारे में पढ़ेंगे। प्रजनन सजीवों का मुख्य लक्षण है। अपनी प्रजाति का अस्तित्व बनाए रखने के लिए प्रत्येक जीव अपने जैसे जीव की उत्पत्ति करता है। जीवों में इस क्रिया को जनन कहते हैं। जंतुओं में जनन की दो मुख्य विधियाँ हैं, अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन। अलैंगिक जनन जंतुओं में बिना जनन अंग के प्रजनन की विधि को अलैंगिक जनन कहते हैं। इसकी कुछ मुख्य विधियाँ हैं, आइए उनके बारे में समझते हैं। हाइड्रा में प्रजनन मुकुलन विधि द्वारा होता है। हाइड्रा के शरीर में एक या एक से अधिक उभार दिखाई देते हैं। यह मुकुल है। यह परिपक्व होकर जनक हाइड्रा से अलग हो जाता है और नए हाइड्रा का रूप ले लेता है। इस क्रिया से में किसी प्रजनन अंग की आवश्यकता नहीं होती है। अलैंगिक जनन की यह विधि मुकुलन कहलाती है। अमीबा में द्विखंडन विधि द्वारा प्रजनन होता है। अमीबा कोशिका के मध्य में एक केंद्रक होता है। केंद्रक परिपक्व होकर दो भागों में बंटने लगता है। प्रत्येक भाग विकसित होकर पुनः दो भागों में बढ़ जाता है। इसी प्रकार एक ही जनक अमीबा दो संतति उत्पन्न करता है। इस प्रकार अलैंगिक प्रजनन को द्विखंडन कहते हैं। प्लाज्मोडियम बहुविभाजन विधि द्वारा प्रजनन करता है। प्लाज्मोडियम का केंद्रक बार बार विभाजित होकर नन्हे संतति केंद्रकों में बढ़ जाता है। अनुकूल वातावरण में कोशिकाओं की दीवार फट जाती है और सभी नन्हे संतति केंद्रक स्वतंत्र होकर नए प्लाज्मोडियम का निर्माण करते हैं। लैंगिक जनन के लिए नर तथा मादा जननांगों का होना अनिवार्य है। अधिकांश जंतु जैसे मछली, मेंढक, गाय, बकरी, मनुष्य आदि में नर एवं मादा जनन अंग अलग अलग पाए जाते हैं। ऐसे जंतुओं को अलिंगी जंतु कहते हैं। दूसरी ओर कुछ जंतु जैसे केचुआ, जोंक आदि में नर एवं मादा जनन अंग एक ही जंतु में पाए जाते हैं। ऐसे जंतुओं को द्विलिंगी जंतु कहते हैं। नर जननांग में नर युग्मक तथा मादा जननांग में मादा युग्मक बनते हैं। निषेचन क्रिया के फलस्वरूप नर एवं मादा युग्मक संलयन करके युग्म युग्मनज का निर्माण करते हैं। यही युग्मनज वृद्धि एवं विकास करके नए जीव का निर्माण करते हैं। आइए अब मानव के जनन अंगों के बारे में समझते हैं।
नर जनन अंग में पुरुषों में अंडे के आकार के एक जोड़ी वृषण होते हैं, जो नर युग्मक अर्थात शुक्राणु उत्पन्न करते हैं। इससे जुड़ी हुई एक जोड़ी शुक्र नलिका होती है, जिससे शुक्र शुक्राणु गति करता हुआ शिश्न के माध्यम से बाहर निकलता है। शुक्राणु सूक्ष्म तथा एक कोशीय होते हैं। मादा जनन अंग में स्त्रियों में एक जोड़ा अंडाशय, एक जोड़ा अंडवाहिनी तथा एक गर्भाशय होता है। अंडाशय में अंडाणु का निर्माण होता है। अंडाणु भी एक कोशिकीय संरचना होती है। निषेचन की क्रिया में अंडवाहिनी में शुक्राणु आकर अंडाणु से संलयित होता है। संलयन की क्रिया निषेचन कहलाती है। निषेचन के बाद यह गति करते हुए गर्भाशय में आकर रोपित हो जाता है। निषेचित अंडाणु को युग्मनज कहते हैं। मनुष्य में निषेचन की क्रिया मादा के शरीर के अंदर होती है। ऐसे निषेचन को आंतरिक निषेचन कहते हैं। इसके अतिरिक्त अकशेरुकी जंतुओं तथा मछली, मेंढक आदि में शुक्राणुओं तथा अंडाणुओं को जल में विसर्जित किया जाता है और जल में शुक्रा शुक्राणु अंडाणु से मिलते हैं। इस प्रकार के निषेचन को जो जंतु के शरीर के बाहर होता है, बाह्य निषेचन कहते हैं। निषेचन के फलस्वरूप युग्मनज बनता है। युग्मनज की कोशिकाएँ विभाजित होने लगती हैं, जो परिवर्धित होकर भ्रूण में बदल जाती हैं। जब भ्रूण विकसित होते हुए शरीर के सभी अंगों का निर्माण कर लेता है, तब यह अवस्था गर्भ कहलाती है। गर्भ का विकास पूरा हो जाने पर माँ शिशु को जन्म देती है। नवजात शिशु का जन्म नर एवं मादा युग्मकों के संलयन के फलस्वरूप होता है, जिसके जिसके कारण शिशुओं में माता एवं पिता दोनों के लक्षण पाए जाते हैं। कुछ जंतु शिशु को जन्म देते हैं और कुछ जंतु अंडे देते हैं, जो बाद में शिशु में विकसित होते हैं। बच्चे देने वाले जंतुओं को जरायुज कहते हैं, जैसे मनुष्य, गाय, बकरी, कुत्ता, चमगादड़ आदि तथा अंडे देने वाले जंतुओं को अंडयुज कहते हैं, जैसे मुर्गी, कबूतर, सर्प, मछली, मेंढक आदि।